आज के दिन दोस्तों मोर्टर नहरा में मैरिजेस का श्यादी का न पूरा आज के दिन कल्चर हर देश में खतम होता जारा और जादा तर कंट्रीस में दोस्तों आज के दिन आपको लेविन रिलेशिंशिप का कल्चर अधिक तोर पर चलता हुआ नजर आ जाएगा और बहुत सारी कंट्रीस में आज के दिन तो दोस्तों लटकियों के शादी से पहले ही 10 से 15 अफेस होना बहुत सादा कॉमन बात हो चुकी है ये पूरा दोस्तों खेल वेस्टरन कल्चर के चलते दुनिया में फैल चुका है यरना ही किसी के साथ रोमेंस करती हुई नजर आने वाली है तो आज इस वीडियो में मैं दुनिया की 10 ऐसी कंट्रीस के बारे में आपको बताऊंगा जहां की लड़के शादी से पहले कभी भी किसी के साथ प्यार करती हुई जा रिलेशनशिप में आती हुई बिलकुली नजर नहीं आने वाली तो चलिये जानते हैं दुनिया की 10 ऐसी ही कंट्रीस के बारे में वीडियो में इंट्रस्टिंग कंबार होने वाली है तो अभी से कोल्डुरिंग पॉपकॉन सब कुछ तयार रखो नमबर 10 पर यहां नाम आता है थाई लेंड का वैसे तो थाई लेंड में भी दोस्तों आपको एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर और लिविन रिलेशनशिप में रहते हुए लोग नजर आ जाएंगे लेकिन इसके बाद भी न बहुत सारी जगाओं पर थाई लड़के अपने कल्चर को फॉलो करती हुई नजर आएंगे और बहुत सारी लड़के शादी से पहले किसी के साथ भी दोस्तों प्रें संबन बनाना जा फिर किसी के साथ भी प्यार करना रिलेशनशिप में आना ब जेज आपको रिलेशनशिप की 14 साल देखने को मिलती है आगे बढ़ते हुई चर्चा दोस्तों अगर हम नबर 9 के देश की करें तो यहाँ पर नाम आता है जैपैन का जैपैन ही लड़की आज के दिन बले ही मौटरन जुप में आच चुकी हो जैपैन बहुत ही मौटरन द समझा जाता और लिविन रिलेशनशिप में रहना और एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर करने को जैपैनी लोग फैस्टरंस का कल्चर मानती है यही वज़ाए कि जैपैन में भी दोस्तों रिलेशनशिप की एवरेज एज आपको देखने को मिलेगी 20.40 यह यानि 20 साल के बादी क लड़कियां जिन्दगी में पहली बार प्यार करती है किसी के साथ संबंद बनाती है और किसी के साथ रिलेशनशिप में आती है और इस एज तक कई बार काफी लड़कियों की शादी भी हो जाती है आगे बढ़ते हैं चर्चा अगर दोस्तों हम नमबर राट के देश की कर करती है किसी के साथ संबंद बनाती हुई नजर आएंगी ऐसा रिपोर्ट्स का दावा है आज के दिन दोस्तों नाइजेरिया में आपको रिलेशनशिप की एवरेजेश देखने को मिलेगी 20.62 साल और इस तरीके से यह दुनिया की आठवे नमर की ऐसी कंट्रिया जहां की लड़की आना शादी से पहले पूरी तरह से किसी के साथ भी आपको नजर नहीं आएंगी और शादी से पहले किसी के साथ प्यार करते हुए नाजीरियन लड़की कभी नजर नहीं आने वाली आगे बढ़ते हुए चर्चा नंबर 7 की अगर दोस्तों हम करें तो नाम आता ह यहाँ चाइना का एक और एशियन कंट्रीज लिस्ट में जगाब बना चुकी है वेस्टरन कल्चर को चाइनिस बिल्कुल भसन नहीं करते शायद यही वज़य कि आज के दिन भी चाइना में आपको काफी हद तक दोस्तो वेस्टरन कल्चर ना चलता हुए नजर आएगा और यहाँ पर लोग शादी को बेहद ही जाना इंपोर्टेंट समझते हैं जिसके चलते दोस्तो यहाँ लिविर रिलेशन्शिप का ट्रेंड आज के दिन भी काफी लो लेवर पर चलता हुए नजर आज एगा रिपोर्ट्स के अनुसार दोस्तो एक चाइनिस लड़की अपनी जिंदिगी में जब पहली बार प्यार करती है पहली बार रिलेशन्शिप में आती है तो उसकी एज 21 पॉइंट 22 साल की होती है 21 से 22 साल तक यहां की लड़की कभी किसी के सथ प्यार नहीं करती किसी के साथ संबन नहीं बनाती और इस तरीके से ये भी उन देशों में गिना जाता है जहांकि अधिक्तम लड़की आज़ी के बाद ही पहली बार दोस्तो लव करती हुई नजर आएंगी आगे बढ़ते हुए चर्च अगर हम नंबर 6 की करें तो नाम आता है ताईवान का इस एशियन कंट्री में दोस्तो आज के दिन भले ही लोग बेहती ज़ादा मौडरन हो चुके हो लेकिन अपने रिचुल्स और कल्चर को ना आईवान के लोग भी बिल्कुल भूलते हुए नजर नहीं आती है शादी को यहां बहुत ज़ादा एहमियत दी जाती है और यह भी देखा जाता है कि कोई लड़की अगर शादी से पहले किसी के साथ संबंद बनाये जाँ किसी के साथ प्यार करें तो यह बहुत ही जादा खराब बात भी मानी जाती है यही वज़ाए कि यहां की एक लड़की पहली बार जब संबंद बनाती है जाँ फिर रिलेशन्शिप में आती है तो उसकी 21.90 साल के आसपास होती है यानि 22 साल के दोस्तो महलाओं के लिए लास बहुत स्ट्रिक्ट देखने को मिलेंगे महलाओं के लिए यह बेहत ही जादा खराब और शरमनाक बात टर्की में मानी जाती है कि अगर वो शादी से पहले किसी के साथ संबंद बनाती है या फिर शादी से पहले किसी के साथ प्यार करती है शायद यही वज़े हैं कि यह आज के दिन दोस्तो टर्की देश का जो एवरेज एश निकला है लड़कियों का रिलेशनशिप का वो है तक्रीबन 22 साल एक लड़की 22 साल की होने से पहले कभी किसी के साथ संबन नहीं बनाती, किसी के साथ प्यार करती हूँ बिलकुल नजर नहीं आती हूँ और 90 से 95% लड़किया तो शादी के बाद ही पहली बार प्यार करती है और पहली बार संबन बनाती हूँ नजर आती है नमबर चार पर नाम आता है दोस्तो साउथ कोरिया का इस हेशियन कंट्री में भी आज के दिन बले ही टेकनालोजी बहुत अवल दर्जे पर जा चुकी हो लोग बेहदी मौडरन हो लेकिन शादी की है मियद आज भी दोस्तो साउथ कोरिया में बहुत हाई लेवल पर आपको देखने को मिलेगी यही तो वज़ा है कि एवरिच रिलेशन्शिप की एच यहां 22.10 साल देखने को मिलेगी एक लड़की 22 साल की होने से पहले यहां प्यार कर ले चांस पेहली जादा कर मुते औरद इक्तम लड़की है यहां शादी के बाद ही प्यार करती हुई लव करती हुई रिलेशन्शिप में आती हुई नजर आने वाली है नमबर तीन पर नाम आता है दोस्तों इंडोनेशिया का इशिया का ये देश आज के दिन अपने कल्चर रिच्वल्स को बहुत ज़्यादा सीरियस लेता है यहां पर ये बात बहुत ही ज़्यादा खराप मानी जाती है अगर कोई लड़की शादी से पहले किसी के साथ प्यार करती है या किसी के साथ संब्बन बनाती है यहां इस चीज़ को बहुत जादा सीरियस लेवल पर देखा जाता है यही वज़ए कि इंडोनेशिया की लड़कियों की आवरिजेश निकली है प्यार करने की रिलेशनशिप में आने की 23.6 साल यहां पहली बार किसी के साथ रिलेशनशिप में आती है और दिक्तम लड़कियां दोस्तों उस समय तक शादी करके अपने हस्पेंट के साथ ही रिलेशन बनाती हुई नजर आती है नबर दो की तरफ पड़े तो नाम आता है दोस्तों अपने देश यहां इंडिया का इंडिया आज के दिन एक ऐसा देश है जहां पर अदिक्तम महला हैं बहुत ही जालन लॉयल और बहुत ही जादा मानदा रहती है अपने हस्पेंट के लिए यही वज़ाए कि आज के दिन भी दोस्तों बहुत सारी लड़किया अप पहली बार संबन्द और पहली बार रिलेशनशिप अपने हस्पेंट के साथ बनाती हुई ही नजर आएंगे सबसे जाथ लेट उमर में जाकर रिलेशनशिप में आती है और जारा तरतूर में से शादी के बाद ही रिलेशन बनाती हुई नजर आएंगी मलेशिया की एक लड़की 23 पॉइंट 98 साल यानी तकरीबन आप 24 साल मान दीजिए 24 साल के होने के बाद ही रिलेशनशिप में आना पसंद करती है और इस तरीके से या दुनिया की नंबर वन कंट्री है जहां की अदिक्तम महलाईं सिर्फ और सिरफ अपने पती से ही रिलेशन बनाती हुई नजर आती है वीडियो के बारे में दोस्तों वैसे आपका क्या कहना है नीचे कमेंट में बतायों आपके लिए डेली लानी है चैनल आपका अपना है रॉक फैक्ट अभी सब्सक्राइब कीजिए